Hello everyone, I am Anshu Agarwal. आप लोग बहुत टेंशन में हो गए और आज काफ़ी मेल भी आ रहे हैं, चैटिंग के थ्रू भी, बच्चे काफ़ी परेशान हैं, ठीक है। तो आज आपको एक अपनी स्टोरी बताता हूँ, उसके बाद रिलैक्स हो जाओगे, चिंता मत करना, और कल का पेपर बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है। अच्छा, पहली चीज़ वीडियो आगे देखने से पहले बता दूं, कल के पेपर को सेमीफाइनल टाइप समझो, ठीक है, क्योंकि फाइनल तो हमारा ट्वेंटी थर्ड मई को है, ठीक है। तो बिल्कुल रिलैक्स रहो, अब कुछ काम की चीज़ें समझो, और मैं गारंटी से बोल रहा हूँ आप भयंकर मोटिवेट हो जाओगे इसके बाद, ठीक है। और मेरा खुद का एग्जाम्पल है, तो इसमें कोई ये नहीं फैकोलॉजी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। देखो, अब आप में से काफ़ी लोगों को पता ही होगा, मैं भी हर बार CAT देता रहता हूँ, ठीक है, और अपने समय पे आईआईटी भी दिया था, देन उसके बाद CAT, ऐसे बहुत सारे एग्जाम दिए हुए हैं। CAT तो अभी मैं पिछले कुछ सालों से हर साल ही दे रहा हूँ, ठीक है। लेकिन आज भी जिस दिन CAT का पेपर होता है उसके एक दिन पहले मुझे भी लगता है कि मुझे कुछ नहीं आता, ठीक है। अब आप लोगों ने रिलेट कर लिया होगा मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो आज भी मुझे CAT देने के एक दिन पहले लगता है कि मुझे कुछ नहीं आता, मैं ये फॉर्मूला भूल रहा हूँ, मैं वो फॉर्मूला भूल रहा हूँ, है ना, मेरे को कुछ नहीं आता, मेरे परसेंटाइल कम आएंगे तो लोग क्या बोलेंगे, ये वो फलाना ढिकाना। फाइनली, और फाइनली क्या होता है, जब हम सेंटर पे जाके उस चेयर पे बैठ जाते हैं, है ना, तो आप जब एग्जामिनेशन हॉल में जाओगे, उस चेयर पे बैठ जाओगे, यूँ छूमंतर हो जाएंगे पूरे डर एक सेकंड में। तो आपको कोई डर ही नहीं लगेगा, आपको लगेगा एकदम रिलैक्स है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आज के वीडियो में आगे मैं जो भी चीज़ें बताने वाला हूँ उसको फॉलो कर लिया तो ये आपको कल भी काम आएगा और इंदौर में भी काम आएगा। बेसिक पॉइंट्स हैं, ध्यान रखने वाली कुछ चीज़ें जो हमें ध्यान रखनी चाहिए, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान रखना, और मेरे को भी जो ऐसे डर लगते हैं उसके बाद भी टॉप तो हम ही करते हैं, ठीक है। ये आपको स्क्रीन पे दिखता भी होगा रिजल्ट, ठीक है। तो आप मेरी बातें विश्वास के साथ फॉलो कर सकते हो, ठीक है। कुछ चीज़ें करना, बेसिकली कुछ नहीं करना है, लेकिन वो कुछ नहीं में क्या-क्या नहीं करना वो ध्यान देना। पहला, ये हमेशा ध्यान रखना, ये मैं हमेशा आजकल अपने वीडियो में लिखता हूँ, just believe in yourself, है ना, एंड गिव योर हंड्रेड परसेंट। अपने ऊपर भरोसा रखो, आप इतने कॉन्फिडेंट हो जाओ कि यार मेरा तो निकल के रहेगा, बाकी लोगों का मुझे नहीं पता। पहला पॉइंट, मेरा तो निकल, आपको बार-बार अपने मन में बोलना है, मेरा तो एग्जाम निकल के रहेगा, बाकी लोगों का नहीं पता, बाकी लोगों का अच्छा जाए बुरा जाए मुझे कोई मतलब नहीं, मेरा अच्छा जाना चाहिए, ठीक है, पहली चीज। अच्छा, ऐसे कोई आपको नहीं समझाएगा तो ये सब चीज़ें अपने दिमाग में बोलते रहना। आपको अब आजकल और अगले तीन चार दिन यही प्रैक्टिस करनी है। पहली चीज़ क्या, मेरा एग्जाम तो निकल के रहेगा, चाहे किसी ने कुछ भी बोला हो, आपकी फैकल्टी ने, आपके टीचर ने कि नहीं निकला तो ये कर देंगे वो कर देंगे, फालतू की बातें कुछ नहीं, किसी की बातों को ध्यान नहीं लगाना है। आपको मनी मन क्या सोचना है, मेरा तो एग्जाम क्लियर होगा, बाकी किसी का निकले नहीं निकले उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता। दूसरा पॉइंट, ध्यान से समझना, पेपर इजी जाए आए टफ आए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे अपनी तैयारी पे भरोसा है। इजी आएगा तो भी मेरा अच्छा जाएगा, टफ आएगा तो बाकी लोग घबराएंगे तब भी मेरा अच्छा जाएगा। तो चाहे इजी आए चाहे टफ आए, क्योंकि हमने पेपर नहीं बनाया तो हमें पहले से नहीं पता कि पेपर कैसा आने वाला है। तो कट ऑफ 300 नंबर जाएगा, 400 नंबर जाएगा, 450 नंबर जाएगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। मुझे अपना 100% देना है, है ना, मुझे तुक्के नहीं लगाने, ठीक है। क्योंकि आप पेपर देने से पहले नहीं जानते हो कि पेपर का लेवल क्या होने वाला है। तो आप घर से ऐसा कुछ सोच के नहीं जाओगे कि 300 नंबर कट ऑफ आने वाला है, 350 नंबर कट ऑफ जाने वाला है, कि 400 या 450 कट ऑफ जाने वाला है। अगर पेपर बहुत ज्यादा इजी आ गया तो आपके 450 नंबर भी ले आओ, है ना। पेपर बहुत ज्यादा टफ आ गया, हो सकता है 300 कट ऑफ जाए, तो आप कट ऑफ के बारे में सोच के मत जाओ। आप भले ही कितने ही चैनल आपने देखे हो, ये सब चीजें मैं आज तक, मैं बोल रहा हूं आज पूरा मैं अपने आप से रिलेट करूंगा, मैं आज तक जब भी CAT देने गया हूं मैंने सिर्फ एक ही चीज सोची घर से, से निकलते समय कि मुझे अपना बेस्ट देना है। अब इतने सालों में कई बार CAT बहुत ईजी भी आया है, कई बार बहुत टफ भी आया है, कई बार मैंने ज्यादा अटेम्प्ट किए हैं, ज्यादा सही किए हैं तो भी कम परसेंटाइल आए, कई बार कम अटेम्प्ट किए कम सही हुए तो भी उससे ज्यादा परसेंटाइल आए। तो ये पूरा का पूरा पेपर के लेवल पर डिपेंड करता है। पेपर इजी आएगा तो सब लोग अच्छा करेंगे, है ना, पेपर टफ आएगा सब लोग कम करेंगे, बस हमें घबराना नहीं है। तो आपको बैक ऑफ द माइंड ये सोचना है कि इजी आएगा तो भी मुझे अच्छा देना है, टफ आएगा तो भी मुझे अपना बेस्ट देना है, उसमें से इजी इजी और मीडियम लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करने, ठीक है। तीसरा पॉइंट, 1 टू 2 आवर का रिवीजन अगर कर लिया तो कर लिया, वो भी जो मेरा वीडियो अभी 8-9 बजे तक ही देख रहे हैं, या अब इसकी भी जरूरत नहीं है, है ना, या 10 बजे या उसके बाद वीडियो अगर देख रहे हो तो ये 1 टू आवर का रिवीजन भी छोड़ो अब Rohtak के लिए, कोई जरूरत नहीं। अपने पे विश्वास रखो कि यार एक आध दिन से कुछ फर्क नहीं पड़ता, जो हमने पिछले 1 महीना, 3 महीना, 1 साल, 2 साल इसमें जो तैयारी की है वो अब रिजल्ट दिखेगा। ये 2-4 घंटे की पढ़ाई से अब फर्क नहीं पड़ने वाला, तो रिलैक्स रहो। इसमें आप जितना ज्यादा दिमाग को शांत रखोगे उतना ज्यादा आपका अच्छा परसेंटाइल आएगा, है ना, चांसेस उतने ज्यादा बढ़ेंगे। आप अपनी लाइफ में किसी भी Topper को देख लो, है ना, जो एकदम Topper होते हैं, आप हमेशा एक चीज पाओगे, वो रिलैक्स रहते हैं, एकदम शांत रहते हैं, है ना। इवन आपने इतने समय से मुझे फॉलो कर रहे हो, आपने कभी भी ये भी नहीं देखा होगा कि मैं ज़्यादा चिरपिर चिरपिर में पड़ा रहता हूँ, एकदम रिलैक्स रहता हूँ, शांत रहता हूँ, अपने काम से काम रखता हूँ, तभी देखो मेरा रिजल्ट भी आता है। बाकी सिर्फ चलो उस पर नहीं जाएंगे अपन, ठीक है। तो शांत रहो, आराम से रहो, कूल रहो, पेपर अच्छा जाएगा, है ना।
फोर्थ, सबसे इंपॉर्टेंट, खाने पीने का थोड़ा ध्यान दे लेना। ऐसी कोई चीज़ मत खाना जो हैवी हो, हल्का फुल्का नाश्ता करके एग्ज़ाम देने आना, है ना। अपना एडमिट कार्ड और फोटो वोटो जब चिपकानी है आपको, ये सब चीज़ों का ध्यान दे लेना, ठीक है। मेटल की चीज़ें पहनना अवॉइड करना, ठीक है। जितना ज़्यादा मेटल पहनोगे उतना रिस्क हो सकता है, तो मेटल की चीज़ें अवॉइड करना। अपना आईडी प्रूफ रख लेना, ठीक है। आईडी प्रूफ रखना मत भूल जाना, और इच्छा हो तो दो एक आईडी प्रूफ रख लेना, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ले गए, सेफ प्रिकॉशनरी दो भी रख सकते हो, ठीक है। पेन, एक ट्रांसपेरेंट पेन लेके चले जाना, भले ही बाद में वो लोग खुद का दें, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन फालतू की कोई चीज़ें मत ले जाना, है ना। कई स्कूल या कॉलेजेस आपका जो भी सेंटर होगा वहाँ पे आपको लॉकर नहीं मिलेगा, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना। जितनी ज़रूरत का सामान हो सिर्फ वही ले जाना, और बिल्कुल भी एंड मोमेंट पे इसे रट्टाफिकेशन मत करना, उससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला। जितना रिलैक्स रहोगे उतना पेपर अच्छा जाएगा, ठीक है। और हाँ, सबसे आखिरी बात, पेपर जाने हो जाए जब या उसके पहले हमेशा दूसरों के प्रति ग्रेटिट्यूड शो करना। आप कहीं किसी भी इंस्टीट्यूट से पढ़े हो, किसी से भी पढ़े हो, फ़र्क नहीं पड़ता। आप जिस भी टीचर से पढ़े हो, मन में उसके लिए अच्छा सोचना, ठीक है, कि उसने अच्छा पढ़ाया, उसने जो भी पढ़ाया हमें याद है, है ना। जितना पॉजिटिव रहे हो, ग्रेटिट्यूड का मतलब ये नहीं होता कि हम उसके लिए अच्छा सोच रहे हैं, ग्रेटिट्यूड का मतलब होता है हम अपनी फीलिंग अच्छी कर रहे हैं। बेसिकली आपको अपनी फीलिंग अच्छी करनी है ताकि आपका कर पेपर अच्छा जाए। तो जितने भी लोग मिलें आपकी नज़रों के सामने आए, सबके बारे में अच्छा सोचना कि तुम्हारा भी अच्छा हो, तुम्हारा भी अच्छा हो, तुम भी खुश रहो, तुम भी खुश रहो, हम भी खुश रहें, ठीक है। तो सबके बारे में पॉजिटिव सोचना। तो आज से लेके कल तक जितना पॉजिटिव सोच सको उतना पॉजिटिव सोचना, जितना रिलैक्स रहो उतना रिलैक्स रहना, ठीक है। मेरे बारे में कुछ भी अच्छे विचार आए कमेंट करके बता देना, ठीक है, या मेल कर देना। और आप लोगों की टेस्टिमनी सही में बताऊं, मेरा मतलब मान लो मेरा ये फ्रिक्वेंसी है, जैसे ही आप लोगों का कोई अच्छी टेस्टिमोनी या मेल आता है ना अच्छा, जिसमें आप थोड़ी सी बता देते हो कि आपके वीडियो से ये फ़ायदा हुआ, आपके कोर्स से ये, मैं एकदम यहाँ से यहाँ पहुँच जाता हूँ, ठीक है। और इवन अभी भी बच्चे, जैसे किसी का कोई कॉलेज कन्वर्ट हो जाता है, वो बताता है कि सर आपका वो कोर्स लिया था ये वो, तो ऐसा एक मेल भी है ना सारी की सारी फीस से ऊपर होता है, है ना। तो मुझे भी अच्छा लगता है। ग्रेटिट्यूड आप भी करोगे तो आपको भी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो आप जिससे भी पढ़ते हो या जो भी दिखे सबके लिए अच्छा सोचना, नेगेटिव विचार अगले कुछ घंटों तक अपने मन में मत आ जाना। और हाँ, अच्छे से आराम से सोना। और हाँ, एक चीज़ और, फाइनली पेपर हो जाए, जब पेपर हो जाए पूरा, उसका तो उसको एनालिसिस जरूर करना, क्योंकि वो एनालिसिस आपका ट्वेंटी थर्ड मई को जरूर काम आएगा। और जो भी आपके मन में चल रहा हो कमेंट सेक्शन में या मुझे मेल करके जरूर बताना, ठीक है। और मेल आपको किस आईडी पे करना है, info at the rate CAT I P mat dot com या हमारी ये जो वेबसाइट है CAT I P mat dot com, इसमें आप चैटिंग के थ्रू भी अपने मन की भावनाएं बता सकते हो। तो आप सभी को ऑल द बेस्ट, बहुत अच्छे से पेपर देना। चलो, thanks for watching this video.